श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम सबको पता है कि 10 अक्टूबर और 11 अक्टूबर को नवरात्र की अष्टमी तिथि का बहुत ही विशेष सा दिन है। काफ़ी ज़्यादा लोग परेशान हैं सिर्फ एक चीज़ को लेके, और वो होती है अपनी मनोकामना को लेके। भैया हम लोगों ने पशुपति व्रत भी किया, प्रदोष भी किया, हम लोग नवरात्रि का भी व्रत रहते हैं, बट फिर भी हमारी मनोकामना पूरी नहीं हो पा रही है। तो बस आपको अब अशोक के चार पत्ते लेने हैं, छोटा सा उपाय करके देखिएगा, जो मनोकामना होगी, जो विशेष होंगी वो सारी पूरी होगी। बहुत ही स्पेशल सा, बहुत ही आसान सा उपाय है, तो करने की पूरी कोशिश करिएगा, ठीक है ना। चलो सबसे पहले तो मैं आपको ये समझा दूं कि जो अष्टमी तिथि है वो कब है ना। कुछ लोग कह रहे हैं दस को है, कुछ लोग कह रहे हैं ग्यारह को है। एक्चुअली में जो अष्टमी का व्रत रहा जाएगा वो आपको ग्यारह तारीख को व्रत रहना है, लेकिन अष्टमी शुरू हो जाएगी दोपहर में साढ़े बारह बजे से दस तारीख को ही। तो उपाय आप दस को भी कर सकते हो और ग्यारह को भी कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। लेकिन व्रत कब रहोगे? व्रत आपको ग्यारह को रहना है, क्योंकि उदया तिथि में अष्टमी तिथि ग्यारह तारीख को पड़ रही है। समझ रहे हो? चलो अब बात करते हैं इस उपाय की। आपको लेना होगा अशोक के चार पत्ते। अब कहोगे भैया हम तो ऐसी जगह पर रहते हैं जहां पे हमें अशोक के पत्ते मिलेंगे नहीं। अगर आपको अशोक का पत्ता नहीं मिलता है तो अशोक के पत्ते की जगह पे आप आम का पत्ता भी ले सकते हो, लेकिन कोशिश करिएगा पहले खोज लेना अच्छे से। अगर अशोक का पत्ता ना मिले तो ही आम का पत्ता लेंगे, वरना अशोक के चार पत्ते ले लेना, ठीक है ना। चार पत्तों के साथ में हमें सबसे ज़रूरी जो चीज़ है वो लेनी होगी हल्दी की गांठ, है ना। पिसी हल्दी की यहाँ पे हमें ज़रूरत नहीं है, हमें हल्दी की गांठ लेनी है। वो भी कितनी लोगे, आपको चार गांठ लेनी है हल्दी की, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे जो आप लोगों ने पत्ता लिया, यहाँ पे मैं बनाने की कोशिश करता हूँ ताकि मैं आपको आसानी से समझा पाऊँ। जैसे मान लीजिए एक, एक मिनट, कलर थोड़ा और डार्क करता हूँ मैं। देखिए पहले मान लीजिए कि ये एक पत्ता हुआ, दो पत्ता हुआ, तीन पत्ता हुआ और ये चार पत्ता हुआ। मैंने मान लिया चार पत्ते हमने लिए। इन चारों पत्तों के बीच बीच में आपको क्या करना है, हल्दी की एक एक गांठ को रख देना। जब यहां पे आप रख रहे हो तो एक आपको मंत्र बोलना है। नवरात्रि में एक ही मंत्र काम करता है और वो मंत्र है ओम श्रीम नमः। फिर से बोल रहा हूं, मंत्र को नोट करिएगा, ओम श्रीम नमः। इस मंत्र का स्मरण करते हुए जो अशोक के आपने चार पत्ते लिए हैं उस पे आपको एक एक खड़ी हल्दी रख देनी है, ठीक है ना। फिर आप इन अशोक के चार के चारों पत्ते को उठाना। आपके घर में देवी माता की कोई ना कोई छोटी बड़ी फोटो हो, मूर्ति हो, प्रतिमा हो, वो तो होगी होगी। उन्हीं के पास में अशोक के वो चार पत्ते आपको रखने हैं और देवी माता से यह विनती करनी है, हे देवी माँ, हम लोग बहुत दिनों से परेशान हैं, हमारी ये मनोकामना है, हमारी ये विशेष हैं, पूरी नहीं हो पा रही है, इसीलिए इस पत्ते को हम आपको समर्पित कर रहे हैं, हम आपको अर्पित कर रहे हैं, आप इन्हें स्वीकार करें और हमारी ये मनोकामना है इसे पूर्ण करें। अपने अकॉर्डिंग आप प्रार्थना करेंगे। साथ ही साथ आपको एक घी का दिया लंबी बत्ती का देवी माता के सामने जरूर लगाना है पत्ते को रखने से पहले, ठीक है ना।
जब आप अपनी प्रार्थना कर चुके हैं, सारी बातों को कह चुके हैं, उसके बाद में आप इन चार के चारों पत्तों को उठाना। आपके घर के आसपास में कोई सा भी नीम वृक्ष हो, नीम का पेड़ हो, उसके नीचे आपको रख करके चले आना है। ध्यान रखिएगा, नीम का वृक्ष छोटा नहीं होना चाहिए, इतना बड़ा वृक्ष हो कि उस नीम वृक्ष की जो छांव हो वो आपके सर के ऊपर पड़नी चाहिए, ठीक है ना। करके आइएगा, आपकी बरसों पुरानी जो मनोकामना होगी वो पूरी ज़रूर हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं नवरात्र की अष्टमी तिथि पे करने वाले हम लोग इस वीडियो के अपने दूसरे उपाय की तरफ। और ये जो दूसरा उपाय है वो भी आपको हल्दी के साथ में ही करना है। देखो ये उपाय अभी मैंने आपको 3 दिन पहले समझाया था, बट काफ़ी लोग गलतियां कर रहे हैं, इसीलिए इस उपाय को रिपीट कर रहा हूं, बहुत ध्यान से सुनिएगा। जैसे मान लीजिए कि आपके घर में प्रेम नहीं है। प्रेम नहीं का मतलब कोई लड़के का नाम प्रेम नहीं है। प्रेम मतलब कि जैसे मान लीजिए कि हस्बैंड है, वाइफ से प्रेम नहीं है, वाइफ है, हस्बैंड से प्रेम नहीं है, भाई है, बहन से प्रेम नहीं है, ठीक है ना। मतलब घर में आपके हमेशा मतलब एक कहते हैं ना कि एक मतलब अलग सी शांति ही नहीं है घर में। प्रेम तो दूर की बात है, घर में शांति ही नहीं है, तो आप इस उपाय को जरूर करेंगे। इसके लिए फिर से आपको हल्दी लेना है और इस बार आपको पिसी हल्दी लेनी है और इस पिसी हल्दी में 2-4 बूंद पानी डाल के इसका गाढ़ा सा पेस्ट बनाओ। साथ ही साथ मार्केट जाना, चाहे आप इस उपाय को 10 को कर लो या 11 को कर लो, उससे कोई दिक्कत नहीं है। मार्केट जाना और वहां से खरीद के लेके आना। इस तरीके से क्या आपको लाना है, आम, अ, सॉरी पान का पत्ता लेके आना, ठीक है ना। जो पान, अब यहां देखो एक चीज बताना मैं भूल गया, जो पान का पत्ता लेके आना ना, उसमें देखना कि डंडी ना लगी हो, और अगर डंडी लगी है तो उस डंडी को तोड़ करके क्या करोगे, फेंक देना। और ये जो आगे का पोर्शन आपको दिख रहा है, नुकीला वाला भाग जो होता है पान के पत्ते पे, हल्का सा इसको भी तोड़ देना, ठीक है ना। इतना सब कुछ करने के बाद में आपके पास में जो हल्दी है, उस हल्दी से आपको पहले तो एक बिंदी बनानी है, ठीक है ना। ये बिंदी आपको क्या करनी है, किसके नाम की बनाओगे, जिस व्यक्ति से आपको अपने प्रेम को बढ़ाना है उस व्यक्ति का स्मरण करते हुए आपको हल्दी लगानी, ठीक, ठीक है ना। उसके बाद में आपको यहां पे दूसरी जो बिंदी लगानी है वो ओम श्रीम नमः का स्मरण करना है। साथ ही साथ आपको अपना भी नाम बोलना होगा, ओम श्रीम नमः। दो बिंदी इस प्रकार से पान के पत्ते के ऊपर हल्दी की लग गई है। इस पान के पत्ते को उठाना, ठीक है ना। उठाने के बाद में एक सिक्का ले लेना छोटा सा, ठीक है ना, बहुत छोटा सा मतलब कि चाहे 1 रुपए का, 2 रुपए का, कोई सा भी एक सिक्का लीजिएगा। सिक्के को आप इसी पान के पत्ते के ऊपर रख देना और रखने के बाद में इसको उठाना नीम वृक्ष के नीचे। कुछ लोग सोच रहे होंगे भैया सारे उपाय नवरात्रि के नीम पेड़ के नीचे करने होते हैं क्या? इसका जवाब है हाँ, क्योंकि देवी माता का वास पूरी नौ के नौ दिन में कहां पे होता है, नीम वृक्ष के नीचे, ठीक है ना। इसीलिए उस पान के पत्ते को सिक्के के साथ में चुपचाप बिना किसी को बताए। एक चीज का ध्यान रखिएगा, जब आप इस उपाय को कर रहे हो तो आपको कोई टोके नहीं, ये क्या कर रहे हो, क्यों लगा रहे हो, सिक्का क्यों रख रहे हो, ऐसे क्यों। ऐसा अगर किसी ने भी टोक दिया, चाहे वो आपके घर का इंसान हो चाहे वो बाहरी हो, तो यह उपाय काम नहीं करेगा। इस चीज का ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। टोका टोकी नहीं होनी चाहिए उपाय में, तभी कोई उपाय काम करता है ना।
चलो आगे बढ़ते हैं बस वीडियो के हम लोग अपने तीसरे उपाय की तरफ, जो कि आपको करना है लौंग के साथ में, लेकिन क्या फ़ायदे हैं और कैसे करना है उससे पहले जल्दी से कर दीजिए वीडियो को लाइक, और जितने भी मेरे भाई बहन आवाज़ मेरी पहली बार सुन रहे हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे, ठीक है ना। देखो <clears throat> अभी भी मैंने आपको बताया था कि जो देवी माँ है ना, नवरात्रि के दिनों में उन्हें क्या पसंद होता है, उन्हें लौंग पसंद है। जैसे जो महादेव हैं उन्हें क्या पसंद है, बेलपत्र पसंद है, है ना। भगवान गणेश को क्या पसंद है, मूंग के दाने, दूर्वा पसंद है। उसी तरीके से नवरात्रि के दिनों में देवी माता को क्या पसंद है, लौंग पसंद है। आपके घर का कोई व्यक्ति अगर बहुत दिनों से परेशान है, चाहे वो धन को लेके, व्यापार को लेके, नौकरी को लेके, इज्जत को लेके, तो आप इस उपाय को करेंगे। इसके लिए आपको लेना होगा इस तरीके से लौंग। कितने लौंग लोगे, जो व्यक्ति घर में परेशान है उसकी जितनी उम्र हो उतने आपको लौंग लेने हैं। कहने का मतलब अगर जो इंसान परेशान है उसकी उम्र 40 वर्ष है तो लौंग कितने लेने हैं, 40 लौंग। कोई इंसान परेशान है उसकी उम्र कितनी है, 25 वर्ष, तो लौंग कितने लोगे, 25 लौंग लेंगे। इस प्रकार से लौंग को लेना है, देवी माता के सामने जाना, एक छोटा सा कोई कटोरी लेना, प्लेट लेना, देवी माता के सामने आपको उस व्यक्ति का नाम और गोत्र बोल के उस लौंग को कटोरी में रख देना है, यानी कि देवी माँ को भोग लगाना है। तो आपने भोग लगा दिया। दूसरा काम, उसी कटोरी के बगल में घी का दिया, लंबी बत्ती का ओम श्रीम नमः का स्मरण करते हुए देवी माता के सामने लगा देना। फिर आप इस कटोरी को उठाना लौंग वाले, लेकिन कब उठाओगे, जब वह दीपक ठंडा हो जाए, जब वह दीपक बुझ जाए, उसके बाद में आप उस कटोरी को उठाना और उठाने के बाद में फिर से वही काम करना है, नीम वृक्ष के नीचे जाना और आपको अपने कुल देवता का ध्यान करना है या कुल देवी का ध्यान करते हुए उस लौंग को नीम वृक्ष के नीचे रख करके चले आना है और कटोरी अपने साथ घर वापस लानी है। अब यहाँ पे कुछ लोग पूछेंगे, भैया हमें नहीं पता कि हमारे कुल देवता कौन है, ना हमें ये पता है कि हमारी कुल देवी कौन है। आपके घर में आपसे बड़े तो कुछ लोग होंगे, घर में बुजुर्ग होंगे, दादा हो, दादी हो, है ना, बाबा, कोई भी होगा घर में होगा, उनसे पूछना जाकर कि हमारे कुल देवता कौन है, हमारी कुल देवी कौन है, उन्हीं का स्मरण करते हुए आपको लौंग को डाल देना है। एक बात और बता दूं, देखो जब हमारे घर में कोई प्रॉब्लम आती है, एक तो पितृदोष अगर लगा होता है तो प्रॉब्लम आती है, दूसरा अगर हमारे कुल देवी या कुल देवता नाराज हो जाते हैं तो भी हमारे घर में ऐसी प्रॉब्लम होती है। तो इसीलिए आपको कुल देवता या कुल देवी के नाम से इस उपाय को करना होगा। एक आखिरी उपाय की हम लोग बात कर लेते हैं जो कि बहुत ईजी है और थोड़ा सा बड़ा उपाय है ये। यह उपाय नवरात्रि के किसी भी दिन आप कर सकते हो। उसके लिए क्या करना होता है, आपको ऐसे पूड़ी बना लो। अगर घर में आपको ये चाहिए कि आपका पूरा परिवार एक साथ रहे, हमेशा मतलब एकता के साथ रहे, परिवार में कभी संकट ना आए, ऐसे पूड़ी बना लो। कितनी पूड़ी बनाओगे? 5 लोग घर में रहते हैं तो पूड़ी कितनी बनेगी? 5 पूड़ी। 10 लोग रहते हैं घर में, पूड़ी कितनी बनेगी? 10 पूड़ी।
जो पूड़ी बनाओगे आटा बिल्कुल साफ सुथरा होगा, चप्पल पहन के पूड़ी नहीं बनानी है, इस चीज का ध्यान रखिएगा। नंगे पैर खड़े होंगे किचन में और फिर पूड़ी बनाएंगे। पूड़ी बनाने के साथ में आटे को सेक करके उसमें गुड़ डाल करके ऐसे एक गाढ़ा सा आपको जो जिसे बोलते हैं ना कि बहुत ही मीठा सा कुछ बना लेना है ना, गुड़ और आटे को मिक्स करके मीठा सा बनाएंगे। जितनी भी पूड़ी आपने ली है उस पूड़ी के ऊपर थोड़ा-थोड़ा इस मीठे को रखेंगे और उसके बाद में जितने भी परिवार के सदस्य हों उनके एक एक लौंग एक एक पूड़ी के ऊपर रख करके और लेके चले जाना, नीम वृक्ष के नीचे आपको भोग लगा देना है। मान लीजिए घर में 4 लोग हैं, 4 पूड़ी का भोग लगाएंगे, देवी माता से विनती करेंगे और फिर यही 4 पूड़ी उठा करके घर पे लेके आएंगे। जो भी व्यक्ति घर में परेशान हो या फिर जितने भी सदस्य घर में रहते हैं सभी को एक एक पूड़ी खाने के लिए दे देना। इससे घर में एकता बनी रहती है ना। बहुत जल्दी से इस उपाय को मैंने बताया क्योंकि थोड़ा सा बड़ा था और मैंने पहले भी बता रखा है, इसलिए उस उपाय को जल्दी बताया। तो बाकी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, कुछ पूछना है नहीं समझ में आया नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और मेरे जितने भी भाई बहन आवाज़ मेरी पहली बार सुन रहे हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।